नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। दोस्तों, हम लोग यहाँ पर पिछले वर्ष पूछे गए आपके जो प्रश्न हैं आपके UPSSSSC में बार बार आपके रिपीट होते रहते हैं। काफ़ी बच्चों के कमेंट भी आते हैं कि सर जो अभी तक पूछे गए हैं UPSSSC में सभी सब्जेक्ट के आप प्रैक्टिस सेट करवा दीजिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर कह सकते हैं कि आपको दो चैनल के माध्यम से, एक हमारा दूसरा चैनल है ऑनलाइन एग्जामिनेशन, वहाँ पर भी आपकी तैयारी कराई जा रही है और यहाँ पर भी कराई जा रही है, ठीक है। तो दोनों चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको कह सकते हैं कि एग्जाम के पहले का पूरा का पूरा आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर लगाते हैं टेस्ट, और जितने बच्चे यहाँ पर जुड़ चुके हैं सभी बच्चे लाइक कर दीजिए, और आवाज़ आ रही है सभी को कमेंट कर दीजिए, आ रही है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा राज्य भारत में खाद्यान्न का सबसे बड़ा उत्पादक है? खाद्यान्न का सबसे बड़ा उत्पादक है यह आपका कौन सा राज्य है भारत का? देखिए देख सकते हैं कि आपके UPSSSC कनिष्ठ सहायक परीक्षा 2018 में पूछा गया है प्रश्न। तो राइट आंसर यहाँ पर आने शुरू हो गए हैं। जी हाँ, राइट आंसर आपके यहाँ पर सी हो जाएगा आपका उत्तर प्रदेश। याद रखिएगा कि भारत में खाद्यान्न का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? आपका उत्तर प्रदेश है, ठीक है, उत्तर प्रदेश। और उत्तर प्रदेश के बाद देखा जाए तो आपका मध्य प्रदेश आता है, फिर पंजाब आता है, फिर राजस्थान, फिर आपका पश्चिम बंगाल, ठीक है। और अगर बात करें कर्नाटक की तो कर्नाटक आपका आता है नौवें स्थान पर। ये क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर, कह रहा आपसे कि निम्न में से आपकी कह रहा है को छोड़कर सभी फसलें जो आपकी खरीफ की फसलें, अर्थात ऐसी कौन सी फसल है कि एक को छोड़कर सभी फसलें आपकी खरीफ की हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका टू का ऑप्शन राइट आपका डी, देखो गेहूँ, गेहूँ आपकी रबी की फसल है, ठीक है। गेहूँ कैसी है? रबी की फसल है। बाकी सभी आपकी कैसी हैं? खरीफ की फसल है। तो ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर डी हो जाएगा गेहूँ, ठीक है। तो गेहूँ को छोड़कर सभी कैसी हैं? खरीफ की फसलें। और हम आपको यहाँ पर पीडीएफ लगभग 24 घंटे में आपको पूरी अपडेट हो जाएंगी, अभी तक जितनी भी बाकी रह गई हैं तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला कह रहा है कि सर्दियों में उगाई जाने वाली फसलें जिनकी बसंत में कटाई की जाती है उन फसलें कहलाती हैं। देखिए कि जो सर्दी में उगाई जाएं और बसंत में काट ली जाएं ऐसी फसल कौन सी होती हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन आपका नहीं पूछा गया, लेकिन घुमा फिरा के पूछा गया है। तो राइट आंसर आपका बिल्कुल सही है। राइट आंसर आपका यहाँ पर देख लीजिए, आपका ए हो जाएगा रबी की फसल, सर्दियों में बोई जाती है और लगभग वही आपकी फरवरी मार्च में आपकी काट ली जाती है, ठीक है। तो रबी की फसल हो जाएगा, ये नंबर आपका हो जाएगा। देखिए आपके 2018 में क्वेश्चन आपके सभी आए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है, कह रहा आपसे कि निम्नांकित में से किस क्रांति ने तिलहनों के उत्पादन में वृद्धि का उत्पादन किया था? तिलहन उत्पादन जो आपकी है वो किससे संबंधित है, कौन सी क्रांति संबंधित है तिलहन उत्पादन? बताइए भाई, सभी लोग जवाब दीजिए, सभी का जवाब साथ में नहीं आ रहा है।
चलिए सही है, बिल्कुल राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। पीली क्रांति का संबंध है आपके तिलहन उत्पादन से, ठीक है, पीली क्रांति का संबंध है तिलहन उत्पादन से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि खरीफ फसलों के लिए किस तरह के मौसम की आवश्यकता होती है। जो खरीफ की फसल होती है इसके लिए जो मौसम की आवश्यकता होती है, कैसी मौसम होती है? तो पहले बात ये पता होना चाहिए खरीफ की फसल लगभग आपकी बोई कब जाती है, तो आपकी जून जुलाई या जुलाई अगस्त, ठीक है, ये दो महीना होता है, क्योंकि जो भारत के समय बारिश का है शेड्यूल वो कहीं कह सकते हैं कि एक मंथ आपका डिले हो चुका है, है ना। पहले आपका एक टाइमिंग से होता था, लेकिन अब एक मंथ थोड़ा लेट हो जाता है, लेकिन बाद तक बरसता रहता है। तो इस प्रकार से कह सकते हैं खरीफ में आपका जो होना चाहिए मौसम वो किस प्रकार का। देखिए ये नंबर आपका गर्म और नम, ये दो प्रकार के होने चाहिए, ठीक है। खरीफ की फसल के लिए मानसून के आगमन के साथ साथ बोई जाती है और अक्टूबर नवंबर में काट ली जाती है, इसके लिए गर्म और नम मौसम की आवश्यकता होती है। ये नंबर आपका हो जाएगा सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए यहाँ पर, जो कि देख सकते हैं आपके ये जगबंदी लेखपाल पूछा गया था कि निम्न में से कौन से दो जुताई के प्राथमिक उपकरण हैं। जुताई के दो प्राथमिक उपकरण बताइए। जुताई होते हैं खेतों में, उसी के यहाँ पर दिया डिस्को हैरो या कल्टीवेटर, और दूसरा है अगला है मोल्डी बोर हल और आपका मृदा खुदाई अर्थात सबसाइलर। यहाँ पर देखो प्राथमिक उपकरण की बात किया है तो प्राथमिक उपकरण आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, ठीक है, कि जुताई के प्राथमिक उपकरण आपके जो हैं वो आपके मोल्ड बोर्ड है, डिस्को हल है, रोटरी डिस्कल या कल्टीवेटर, छेनी, ये इस प्रकार से होंगे, ठीक है, ये प्राथमिक होते हैं। द्वितीयक में देखा जाए, द्वितीयक में आपके कह सकते हैं ट्रिवलर आ जाते हैं, जैसे आपका ये वाले हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, क्या कह रहा है आपसे कि सिंचाई में जल प्रयोग की कुशल मितव्ययिता के अनुसार कौन सी प्रणाली श्रेयस्कर है। बताइए, सिंचाई में जल प्रयोग की कुशल मितव्ययिता के अनुसार कौन सी प्रणाली श्रेष्ठतम है। हम समझ सकते हैं टेस्ट पेपर आपका टफ हो सकता है, लेकिन दो तीन टेस्ट पेपर आपको इसी प्रकार के कठिन टेस्टों को लगाना होगा। यहाँ पर राइट आंसर आपका जो हो जाएगा वो डी नंबर हो जाएगा, ड्रिप प्रणाली, ठीक है। कौन सी प्रणाली? ड्रिप प्रणाली है, जो कि सिंचाई की एक विशेष विधि है जिसमें पानी और खाद की बचत हो जाती है, है ना। और इस विधि में पानी की जो पानी को पौधों की जड़ों तक बूंद बूंद करके टपकाया जाता है, इसलिए टपक सिंचाई बोलते हैं या इसे ड्रिप प्रणाली बोलते हैं, ठीक है, जल की प्रयोग से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को क्या कहते हैं। वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को क्या कहते हैं, बताइए भाई, सभी लोग जवाब दीजिए साथ में। वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था क्या कहते हैं। यहाँ पर जवाब आ रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा इसका कौन सा, बी नंबर आपका हो जाएगा फसल रोपण अनुक्रम। रो, फसल रोपण अनुक्रम मतलब कह सकते हैं कि वार्षिक क्रम और वर्षांतर फसल उगाने की व्यवस्था को फसल रोपण अनुक्रम कहते हैं। देखो फसल उगाने के सभी अवयव उनका आपसी संबंध होता है और उन अवयवों तथा वातावरण का आपस में समिष्ट होना ही एक फसल रोपण विधि कहलाती है। मतलब हर एक चीज़ का बोने के तरीके से देखा जाए तो हर चीज़ों का होना उपलब्ध होता है एक वातावरण के अनुसार, ये आपसे कह रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर, जो कि क्वेश्चन आपके काफ़ी टफ पूछे गए थे आपके, कि कृषि के ग्रीन हाउस का एक तरीका है जहाँ उन्नत ग्रीन हाउस प्रौद्योगिकी जैसे कि हाइड्रोपोनिक्स और एरोपोनिक्स का उपयोग करके शहरों में बहुमंजिल इमारतों के अंदर वाणिज्यिक रूप से व्यवहार फसलों की खेती की जाती है। मतलब आपको हमने बताया था कि हाइड्रोपोनिक्स होता है जल में पौधों को, ये कह सकते हैं कि मृदा विहीन पौधों को हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं, है ना। एरोपोनिक्स होता है जो कि हवा में उगाए जाते हैं। तो ये आपके बहुमंजिल इमारतों में भी किए जा सकते हैं। तो आपकी ये जो खेती होती है इसको हम बोलते हैं वर्टिकल, या कह सकते हैं लंबवत खेती से बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं? लंबवत खेती। देखो ग्राम विकास अधिकारी में क्वेश्चन आपको पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि प्रतिवर्ष भारत में कितना कृषि का कूड़ा और खरपतवार निकलता है? तो भारत में कितना कृषि का कूड़ा और खरपतवार निकलता है कृषि से संबंधित? तो ये जो आपका जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा ए नंबर 350 मिलियन टन लगभग आपका निकलता है। लेकिन अब थोड़ा सा आपके यहाँ पर कह सकते हैं इसकी संख्या आपकी ज़्यादा हो गई है, ठीक है। देखो ये 2015 अंदर का था, तो लगभग अब देखा जाए भारत में प्रतिवर्ष 960 मिलियन टन ठोस अपशिष्ट उत्पादन आपका होता रहता है, ठीक है। इस प्रकार से देखा जाए तो आपका ये टेन आपका जो है लगभग आपका इससे ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। लेकिन आंसर आपको यही करना है, इसी में लगभग सभी का मिक्स हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पॉइंट पूछा गया है कि कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य क्या है? कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य क्या है? देखो हम स्पीड में इसलिए बता रहे हैं क्योंकि कठिन है और आप लोग जवाब साथ में नहीं दे सकते हैं, क्योंकि कुछ बच्चों के जवाब आएंगे, इसलिए हम थोड़ी स्पीड में रहेंगे। आपको बस यहाँ पर आंसर पता करना है, ठीक है। तो कुल खेती क्षेत्र से तात्पर्य क्या होता है भाई? तो ये तात्पर्य होता है कि वर्ष में शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र प्लस वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई, इसे कुल खेती क्षेत्र कहते हैं। वर्ष में शुद्ध खेती किया गया क्षेत्र वह प्लस वह क्षेत्र जिसमें एक बार से अधिक खेती की गई हो, इसे बोलते हैं कुल खेती क्षेत्र, ठीक है। बी नंबर आपका हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि निम्न में से कौन सी रूट क्रॉप नहीं है? रूट क्रॉप, तो यहाँ पर रूट क्रॉप मतलब होता है, रूट मतलब होता है जड़ होती है ना, रूट मतलब जड़ होता है। तो यहाँ पर जड़ नहीं है कौन? तो देखो आलू व गन्ना, आलू और गन्ना अर्थात इसमें ऑप्शन कौन हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा ना। ये जड़ तो नहीं है, देखो शकरकंद जड़ है, ईख जड़ है, यहाँ पर कह सकते हैं कि इसमें ऑप्शन के हिसाब से रूट क्रॉप नहीं है। रूट मतलब जड़ वाली, है ना? तो यहाँ पर देखो शकरकंद यहाँ पर ऑप्शन दो होने चाहिए, लेकिन आंसर आपको यहाँ पर ईख बोल दिया है। देखो जो आलू है ये भी एक तना है और ईख भी है वो आपका तना है, ठीक है। ये आंसर आपका गलत है। यहाँ पर आपका बी और सी दोनों हो जाएंगे। ये रूट क्रॉप आपकी नहीं है, अर्थात रूट मतलब जड़ होती है, जड़ वाली शकरकंद और आपकी चुकंदर हो जाएंगे। समझ में आ गया ना? इसमें दो आपके कह सकते हैं क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका गया है कि पूसा रूबी किसकी उन्नत किस्म है? पूसा रूबी किसकी उन्नत किस्म है? जवाब दीजिए। काफ़ी कठिन टेस्ट है आज आपका, बस आपको देखते चलना है। तो पूसा रूबी किस्म जो आपकी है वो आपकी किसकी है? ये टमाटर की एक किस्म है। किसकी है भैया? ये टमाटर की किस्म एक है। कौन सी? पूसा रूबी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। देखो कह सकते हैं कि पूसा रूबी टमाटर की उन्नत किस्म है। टमाटर की अन्य भी आपकी होती हैं, जैसे आपका अर्का विकास, पूसा अर्ली, ये आपकी होती है, इसकी किस्म होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, एक थ्रेसर द्वारा दानों का अधिक नुकसान होता है यदि। आप लोग देखते हैं गेहूं का जब मड़ाई होती है तो उसमें थ्रेसर के माध्यम करते हैं, थ्रेसर के माध्यम से, तो उसमें देखते हैं कि दाना का नुकसान होता है कब ज़्यादा से ज़्यादा। ये तब होता है जब पकी फसल को थ्रेसर में डालने में कमी हो जाए, मतलब पकी पकी फसल है और उसे दाने अगर तुम आप थ्रेसर में डाल रहे हो और धीमा धीमा डालोगे तो दिक्कत हो जाएगी, उसमें दाने भी बाहर निकल जाएंगे। इससे है कि लगातार जितना डोज चाहिए उतना देते रहिए, है ना। तो इस प्रकार से आंसर राइट आपका ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि फसल कटाई परीक्षण अर्थात क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट किस फसल के लिए होता है? किस फसल के लिए होता है भाई? फसल कटाई परीक्षण किस लिए किया जाता है? देखो पंद्रह का यहाँ पर कह सकते हैं कि फसल कटाई परीक्षण जो किस क्रम के लिए किया जाता है, किसके लिए किया जाता है? ये किया जाता है आपकी यहाँ पर कह सकते हैं कि फसल का अनुमान लगाने के नहीं, फसल के अनुमान अनुसार का आकलन ये भी नहीं होगा। यह प्रदर्शित करने के लिए फसल की कटाई कितनी कुशलता की सकती है ये भी नहीं होगा। इनमें से डी नंबर आपका हो जाएगा डी। अब ये है क्या, इसको समझिए कि फसल कटाई परीक्षण उत्पादकता की दर का अनुमान लगाने हेतु किया जाता है, ठीक है। किसकी? उत्पादकता की दर का अनुमान लगाने किया जाता है, ठीक है। और यह तकनीकी होती है गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, मूंगफली, गन्ना, कपास आदि में ये फसलें आपकी आजमाई जाती हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि भारत में रजत क्रांति अर्थात सिल्वर रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? तो बिल्कुल सिंपल है, रजत क्रांति का जो संबंध है वो आपके किससे भैया? ये संबंध है आपकी ऑप्शन राइट हो जाएगा डी, अंडा और चिकन उत्पादन से। देखो अंडा आपका तो है ही है, लेकिन अब यहाँ पर चिकन चिकन दे दिया है तो इसके अनुसार से आपको सही इसी के अनुसार बोलोगे ना तो अंडा उत्पादन। देखो श्वेत क्रांति होती है दुग्ध उत्पादन से इसकी कुछ क्रांतियाँ देख लीजिए कि रजत क्रांति आपका ये चिकन आपका हो गया ना। देखो श्वेत क्रांति के संबंध है दुग्ध उत्पादन से, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन से, भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन से, गुलाबी क्रांति झींगा उत्पादन से, लाल क्रांति और टमाटर मांस उत्पादन से। समझ में आ गया ना? तो हमें आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए अगला बताइए, भारत में भूसी का प्रतिशत अनुमान कितना है? भारत में जो भूसी निकलती है, धान की भूसी, धान देखिए ना, ठीक है, जो चावल होता है तो चावल में जब निकाला जाता है वही आपकी भूसी, तो भूसी का अनुमान लगभग कितना होता है? धान में भूसी का प्रतिशत अनुमान लगभग कितना होता है? तो देखो लगभग बाईस परसेंट होता है, लेकिन ऑप्शन के अनुसार देखें आंसर लगाएंगे कौन, तो आपका ए नंबर लगाएंगे बीस परसेंट यहाँ पर, ठीक है, लगभग बाईस परसेंट होता है, जबकि चावल का प्रतिशत आपका लगभग बहत्तर परसेंट इस प्रकार से, और छः प्रतिशत चोकर वोकर की मात्रा निकल जाती है, है ना, तो इस प्रकार से आंसर राइट आपका ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, चलिए जवाब दीजिए अगला कि भारत के उन्नत बीज की प्रति हेक्टेयर बीज रोपण दर होती है। देखो भारत के उन्नत बीज की प्रति हेक्टेयर रोपण जो आपकी होती है कितनी होती है? आप देखते हैं कि हाइब्रिड आपके जो बीज आ रहे हैं तो उनको हेक्टेयर के हिसाब से डाला जाता है, तो कितना हेक्टेयर डालना चाहिए? एक हेक्टेयर में लगभग कितने केजी आपके यहाँ पर कह सकते हैं कि बीज डालना चाहिए, ये पूछ रहा है आपसे। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा पंद्रह के जी, ठीक है। याद रखिएगा कि चावल के उन्नत, यहाँ पर देखो चावल की बात किया है ना, तो चावल के उन्नत बीज की प्रति हेक्टेयर जो बीज रोपण दर होनी चाहिए वो पंद्रह के जी होनी चाहिए, अर्थात एक हेक्टेयर में, एक हेक्टेयर में पंद्रह किलोग्राम बीज उसमें लगना चाहिए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? पूसा रसराज किसकी उन्नत किस्म है? तो पूसा रसराज जो आपकी है वो आपकी खरबूजा की है। किसकी भैया? खरबूजा की है। पूसा रसराज खरबूजा की उन्नत किस्म है, ठीक है। और पूसा सरबती, पूसा मधुरस, हरा मधु, पंजाबी सुनहरा आदि भी आपकी खरबूजा की ही क्या है, किस्में हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, अगर आपसे भारत दुनिया में सबसे बड़ा फल उत्पादक है, तो भाई भारत के स्थान जो आता है दुनिया में कौन सा स्थान आता है? तो आपका ये दूसरा स्थान आता है, ठीक है, दूसरा स्थान आता है आपका भारत का, ठीक है। और यहाँ पर कह सकते हैं कि जो प्रथम स्थान पर आए तो प्रथम स्थान पर कौन रहता है आपका? हमेशा चीन ही रहता है, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आपकी ये वीडियो एग्जाम में पूछा गया था, भारत में आमों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, तो सबसे बड़ा उत्पादक आप राज्य है कौन सा? उत्तर प्रदेश, इसके बाद आपका आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा डी नंबर, आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश आपका प्रथम स्थान पर है, सेकंड स्थान पर आपका आंध्र प्रदेश है, तृतीय स्थान पर तेलंगाना, चतुर्थ स्थान पर कर्नाटक और पांचवें स्थान पर बिहार, ठीक है। ये आपका कह सकते हैं कि हज़ार टन के हिसाब से आपका ये डाटा रहता है। नेक्स्ट कर आपसे, उत्तर भारत में गेहूं के फल की हेर फेर किससे की जाती है? उत्तर भारत में गेहूं के फसल की हेर फेर किससे की जाती है? हेर फेर किससे की जाती है?
तो ये की जाती है आपकी धान से। मतलब इसको समझिए कि उत्तर भारत में गेहूँ की फसल की हेर फेर धान की फसल के साथ की जाती है, ठीक है। गेहूँ की फसल के साथ मतलब कह सकते हैं जिस प्रकार गेहूँ उसी प्रकार आपकी धान, तो इसीलिए इसे बोल देते हैं कि इस फसल को हेर फेर। अर्थात कि उत्तर भारत में गेहूँ की फसल अक्टूबर नवंबर में हो जाती है, वह मार्च अप्रैल में काट ली जाती है, ठीक है। इसे रबी की फसल भी कहते हैं, इतना समझते हो। तो याद रखिए हेर फेर के हिसाब में आए तो गेहूँ के साथ साथ आपका कौन होगा? धान। हेर फेर मतलब इधर मतलब देखा है मुख्य रूप से देखा जाए दो फसलें आपकी हो जाती हैं, ठीक है। इधर साइड में होता है खरीफ की फसल में आपकी हो जाती है कौन सी, तो इधर चावल हो जाता है, और रबी की फसल में आपकी गेहूँ। मुख्यतः आपकी दो फसल होती हैं, तो बहुत लोग होते हैं बस यही दो दो फसल आपकी उगाते हैं, इसलिए बोला गया हेर फेर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे जाबो ग्रामीण खेती करने का तरीका कहाँ विद्यमान है? जाबो एक कह सकते हैं ये जाबो एक ग्रामीण खेती करते हैं, ये खेती आपकी की जाती है तो कहाँ पर की जाती है? ये खेती आपकी की जाती है कहाँ पर? ऑप्शन राइट आपका डी नागालैंड में, ठीक है। जाबो नागालैंड की एक स्वदेशी कृषि प्रणाली है जिसका मूल स्थान नागालैंड का कह सकते हैं कि नागालैंड में है, ठीक है। और कह सकते हैं जाबो का अर्थ होता है कि पानी का प्रबंधन, और यह वानिकी क्रम पशुपालन अच्छी तरह से स्थापित मृदा और संरक्षण में भी होता है, ठीक है। चलिए समझ में आ रहा होगा, ज़्यादा समझ में भी नहीं आ रहा होगा क्योंकि टेस्ट पेपर आपका बहुत ही टफ है, ठीक है। तो यहाँ पर अगला है बागवानी फसलें आपके आ गई हैं कि भारत में काजू का प्रथम परिचय किन लोगों ने कराया था? भारत में काजू का प्रथम जो परिचय था वो किन लोगों ने करवाया था, बताइए भाई, जवाब क्या होगा? तो काजू का जो परिचय हुआ था आपके पुर्तगालियों से, याद रखिएगा। भारत में काजू, काजू और कह सकते हैं रबड़, काफ़ी, चाय, अन्य जैसी व्यवसायिक फसलें हैं जो कि लगभग पाँच दशक पहले पुर्तगालियों में लाया गया था, ठीक है, पुर्तगालियों के माध्यम से। समझ में आ रहा है? चलिए यहाँ पर जो बच्चे कमेंट करते चलिए, और नहीं आ रहा है तो आप लोग बस आंसर देखते चलिए। ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? ललित, तो भाई ललित किसकी है? यहाँ पर सही है, कुछ बच्चों का जवाब आ गया, बी नंबर आपका होगा अमरूद, ठीक है। ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? अमरूद की है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका अगला है कि वर्ष 2017-18 में विश्व में फल उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान था? तो वही फल उत्पादन में कौन सा स्थान था? तो वही आंसर आपका हो जाएगा जो कि हमेशा लगभग रहता है, दूसरा स्थान ही आपका यहाँ पर रहा है भारत का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, आपसे क्वेश्चन कह रहा है कि आम की हिमसागर किस्म किस राज्य से है? जो आम की एक किस्म है हिमसागर, ये किस राज्य से है, किस राज्य में होती है? ये होती है आपकी कहाँ पर? ऑप्शन राइट आपका बी पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर होती है भैया? पश्चिम बंगाल में होती है। देखो मंडी परिषद का पेपर बोलते हैं टफ आया था ना, तो आपके मंडी परिषद की भी क्वेश्चन आपको यहाँ पर लेके आए हैं ताकि पता चल पाए कि UPSSSC में जो आपका टफ क्वेश्चन बना देता है कभी कभी इस प्रकार से बना देता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश आम की कौन सी किस्म की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? अर्थात हिमाचल प्रदेश में जो आपकी आम की प्रजाति है जो ज़्यादा पैदावार होती है कौन सी है?
कौन सी भैया? ये चौसा आम, ठीक है, चौसा आम है जो कि उष्णकटिबंधीय भारत फसलों के उत्पादन के लिए आपका स्वर्ग भी माना जाता है। और भारत के विभिन्न राज्यों में आम की 50 से अधिक किस्मों की खेती की जाती है। और हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में चौसा आम के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और यहाँ पर गुजरात में अगर बात करें तो गुजरात में आपकी केसर आम की प्रजाति आपकी पाई जाती है, गुजरात में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। चलिए यहाँ पर अगर बात करें कौन सा, मुलगोबा, मुलगोबा, मुलगोबा जो आपका प्रसिद्ध है किस लिए, तो मुलगोबा आम की प्रजाति आपके तमिलनाडु और दक्षिण भारत के अन्य भागों में पाया जाता है। वहीं पर देखा जाए बादामी, तो बादामी आपकी आम की किस्म है जो कि कर्नाटक में पाई जाती है। समझ में आ गया ना चारों ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है जो कि खनिज संसाधन है। अगर आपसे मैग्नेटाइट का सूत्र बताइए, मैग्नेटाइट सूत्र बताइए जो कि लोहे के एक अयस्क है मैग्नेटाइट। ये है आपका F E three O four, option आपका बी हो जाएगा, F E three O four लोहे का एक अयस्क है। और मैग्नेटाइट लोहे का आपका सबसे बड़ा अच्छा आपका कह सकते हैं अयस्क माना जाता है, ठीक है। इसमें लगभग बहत्तर प्रतिशत आपका लोहा पाया जाता है, ठीक है। और इसके बाद और भी अयस्क होते हैं लोहे में, जैसे आपका हेमेटाइट, लिमोनाइट, है ना, सीडेराइट, ये आपकी इसी के अन्य आपके हैं। समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। क्वेश्चन आपसे अगला है कि मोनोजाइट किसका अयस्क है, मोनोजाइट किसका अयस्क है, बताइए भाई, मोनोजाइट किसका अयस्क है, जवाब दीजिए भाई। चलो हम आंसर बता दे रहे हैं, ऑप्शन राइट आपका बी थोरियम, क्योंकि अगर आपका वेट करेंगे तो वीडियो बड़ा हो सकता है, है ना, और कठिन टेस्ट है, बस आपको यहाँ पर देख लेना है एक बार, अगर और, और चाहो तो रिपीट कर सकते हो वीडियो को, ठीक है। थोरियम, तो यहाँ पर ये थोरियम का आपका अयस्क है, ठीक है, थोरियम अयस्क है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि भारत का रूर किस नदी को कहा जाता है, भारत का रूर किस नदी बेसिन को कहा जाता है, बताइए भाई। ये तो जवाब बिल्कुल सही है। यहाँ पर भारत का रूर किस नदी बेसिन को कहते हैं, ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ये हो जाएगा दामोदर नदी को। किसको? दामोदर नदी बेसिन को भारत का रूर कहा जाता है। और ऐसा इस क्षेत्र में अधिक मात्रा में कोयला एवं अन्य खनिज पदार्थों के उत्पादन के कारण होता है। देखो रूर आपका जो स्थित है वो जर्मनी में स्थित एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर कोयला एवं अन्य खन-, खनिज संसाधन है। इसी हिसाब से देखा जाए तो रूर जो जर्मनी से लिया गया है, उसी प्रकार भारत में जहाँ पर कोयला क्षेत्र है दामोदर नदी घाटी, यहाँ पर भी मात्रा अधिक होती है कोयले के और अभ्रक के, इसलिए कह सकते हैं इसको भी रूर कहा जाता है। समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर किस रेडियोधर्मी तत्व के विश्व के सबसे बड़े भंडार भारत में है, अर्थात भारत में एक रेडियो तत्व आपका पाया जाता है, ये रेडियो तत्व कौन सा है जो पाया जाता है, बताइए भाई। ये रेडियो तत्व आपका कौन है, थोरियम। ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा थोरियम, ठीक है। ये आपके मंडी प्रश्न में क्वेश्चन पूछा गया था, देख लीजिए, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा थोरियम। देखो रेडियो तत्व थोरियम के उत्पादन में भारत विश्व में पहले स्थान पर है, जबकि ब्राजील अमेरिका क्रमशः दूसरे तीसरे स्थान पर है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं, क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि बालाघाट का मलंज खंड क्षेत्र राजस्थान के झुंझुनू का खेतड़ी सिंगना क्षेत्र महत्वपूर्ण खनन केंद्र है। यहाँ पर देखिए खेतड़ी है ना, खेतड़ी जो आपका प्रसिद्ध है, इससे आप पकड़ सकते हैं आंसर कि खेतड़ी जो आपका जाना जाता है आपके तांबे के लिए जाना जाता है, है ना। तो क्वेश्चन को जो भी घुमा दें, लेकिन आंसर आपको खेतड़ी से पकड़ सकते हैं कि खेतड़ी जो आपके सिंगना क्षेत्र में है, ये आपका खनन किसके, तांबे के खनन के लिए आपकी महत्वपूर्ण है, जो कि राजस्थान के झुंझुनू में आपका पड़ता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है, यहाँ पर क्वेश्चन आपसे कह रहा है विद्युत ऊर्जा से संबंधित क्वेश्चन। चलिए बताइए कि किस राज्य की स्थापित बिजली उत्पादन क्षमता सबसे अधिक है? किस राज्य की स्थापित बिजली उत्पादन क्षमता सबसे अधिक है? भाई किस राज्य की, जवाब दीजिए सभी लोग, किस राज्य की स्थापित बिजली उत्पादन क्षमता सबसे अधिक है? तो ऑप्शन राइट आपका डे हो जाएगा महाराष्ट्र, ठीक है। कहाँ की है? आपके केंद्रीय विद्युत प्राधिकरण द्वारा जारी एक आंकड़ा किया गया था इकतीस मार्च को, ठीक है। कब? इकतीस मार्च 2019 के आंकड़ों के अनुसार है, जो कि महाराष्ट्र की स्थिति आपकी बिजली उत्पादन में भारत में सबसे अधिक है, ठीक है ना। और दूसरे स्थान पर गुजरात और तमिलनाडु आपका तीसरे स्थान पर। ये 2019 का अपडेट है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। बस हमारे इतने ही क्वेश्चन आपके इसमें थे, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन थे, लगभग एक चैप्टर और बनाएंगे जहां पर आपको उद्योग, विद्युत ऊर्जा, परिवहन, जो कि बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन आपको मिलते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आपके टफ कर देते हैं, अनुसंधान केंद्र या इस प्रकार के आएंगे, ठीक है। तो आप लोग तैयार है ना? नेक्स्ट पार्ट आपको इसी प्रकार स्पेशल टेस्ट के रूप में लाएंगे, तो आप उसको जरूर देखेगा, ठीक है ना। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।